अस्सलामुअलैकुम, welcome back to my channel Annie's Creation. आज हम बना रहे हैं ये वाला मज़ेदार सा हलवा। ये suji ka halwa है और बहुत ही डिफरेंट तरीके से बनता है। तो चलें फिर इसकी रेसिपी आपके साथ शेयर करते हैं और वीडियो को शुरू करते हैं। इस रेसिपी का मेन इंग्रेडिएंट है दूध और सूजी। यहाँ मैंने वन एंड हाफ़ के जी दूध लिया है और एक प्याली सूजी ली है। अगर आपको चार पांच लोगों के लिए बनाना है ना तो इतनी मेजरमेंट इनफ है। अगर ज़्यादा है तो आप ज़्यादा भी कर सकते हैं, लेकिन ये परफेक्ट थी। अब इसमें ना एक एक करके सूजी आपने डालनी है इस तरह करके और थर्टी मिनट्स के लिए इसको लेफ़्ट ओवर कर देना है। जितना भी आपके पास टाइम है उस टाइम के हिसाब से, अगर ज़्यादा रखना चाहते हैं तो ज़्यादा भी रख सकते हैं, वो ज़्यादा अच्छा है। तो बस इसी तरह करके हमने इसमें डालना है। अब हमारा सेकंड पॉइंट है, हमने अपने ड्राई फ्रूट्स को रोस्ट करना है। तो थोड़ा सा हमने इसमें घी डाला है, देसी घी, और इसके अंदर हम अपने सारे ड्राई फ्रूट्स डालेंगे। आपके पास जो भी है ना वो भी डाल सकते हैं, किशमिश भी डाल सकते हैं, काजू भी डाल सकते हैं। मेरे पास तो अभी पिस्ता और बादाम ही थे। इसे आपने पाँच मिनट तक रोस्ट करना है ताकि इसका सारा कच्चापन निकल जाए। हलवे में जो आते हैं ना कच्चापन, वो अच्छा नहीं लगता, इसलिए हम इसे पहले ही रोस्ट कर लेते हैं। अब तो है तीसरा स्टेप। यहाँ मैंने दो बड़े चम्मच घी ले लिया है और उसके अंदर इलायची डाल दी थी पाउडर करके ताकि उसका फ्लेवर आ जाए। अब इसमें मैं तीन बड़े चम्मच चीनी के डाल रही हूँ और इसी तरह आपने घी में डालने हैं। आपकी फ्लेम होनी चाहिए मीडियम, मीडियम टू लो ही रखनी है क्योंकि हमारी चीनी जल भी सकती है। अब हमने इसको इतना पकाना है कि ये सारी चीनी जो दिख रही है ना वाइट वाइट, ये मेल्ट हो जाए और ये ब्राउन हो जाए। तो बड़े सब्र का काम है। ये देखिए आहिस्ता आहिस्ता ये मेल्ट होना शुरू हो जाएगी, आपको इसके अंदर चम्मच मारने की ज़रूरत नहीं है। एंड में जब ये इस तरह हो जाए ना तो आप इस तरह इसको मिक्स कर लें और बस अब आपकी चीनी रेडी है। अब इसके अंदर आपने अपना दूध ऐड करना है जो हमने सूजी वाला रेडी किया था ना, और थोड़ा सा पीछे हट के करना है क्योंकि बहुत छींटें आती हैं। और बस घबराना नहीं है, चीनी पहले जमा हो जाएगी एक जगह। जैसे जैसे आप ये रोस्ट करते जाएंगे ना, मतलब इसे भूनते जाएंगे, तो ये सारी चीनी भुनाई में पिघल जाएगी। और आपने इसको तब तक भूनना है जब तक कलर चेंज ना हो जाए। जब ये इस तरह अलग होना शुरू हो जाए ना तो इसमें आप अपने ड्राई फ्रूट्स ऐड करें। यहाँ मैं खोपरा डाल रही हूँ पिसा हुआ। कोकोनट डाल के इसकी अच्छे से भुनाई करनी है आप दो से तीन मिनट तक। उसके बाद इसमें दूसरे ड्राई फ्रूट्स ऐड कर देना है। हलवे में ना सारा काम भुनाई का ही होता है, इसलिए हिम्मत नहीं हारनी है आपने। रेस्ट ले लेके दोबारा आपने ये काम करना है। जब तक इसका कलर चेंज नहीं हो जाए तब तक आपने इसको भुनाई करते ही रहना है और टेस्ट इसी से आता है। तो यहाँ देखें कलर हमारा बिल्कुल चेंज हो चुका है और हलवा हमारा ऑलमोस्ट रेडी है। मैक्सिमम पंद्रह मिनट लगेंगे और आपका हलवा बिल्कुल रेडी हो जाएगा। इस तरह आपने सेंटर में इसकी चम्मच मारना है ताकि ये अलग-अलग हो जाए और बस फिर आपका हलवा रेडी है। इसकी प्रेजेंटेशन करें। ये देखें कितना मज़ेदार लग रहा है। ये बहुत ही यूनिक सा बन के तैयार होता है। हमारे घर में तो सबको बहुत ही पसंद है। चलें फिर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें। Thank you, God bless.